आज हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अगर आप वेक्टर स्पेस का पहला लेक्चर नहीं देखे हो तो मैं उसका लिंक दे दे रहा हूँ, जिसे आप जाकर देख सकते हो। अगर आप उस लेक्चर को देख लेते हो तो ये जो चैप्टर है आपका लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, इसको समझने में आपको आसानी होगी। तो देखो, सबसे पहले हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की डिफिनेशन देखेंगे कि आखिर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होता क्या है और हम इसको डिफाइन कैसे करते हैं। देखो, हमारे पास दो वेक्टर स्पेसेस हैं, यू और V, over the same field F पर, यानी हमारे पास दो वेक्टर स्पेसेस हैं यू और we over the same यानी सेम फील्ड एफ पर, और एक मैपिंग है यू से वी में। तो इस मैपिंग को हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोलेंगे अगर ये दो कंडीशन को सेटिस्फाई करता हो। और वो कंडीशन क्या है? फर्स्ट कंडीशन है transformation of x plus y equal to transform linear transformation of x plus linear transformation of y। और ये जो एक्स वाई है वो किसका एलिमेंट होगा? यू का एलिमेंट होगा। For all x comma y belongs to U. दूसरी कंडीशन है linear transformation of A x, यानी ये जो एक्स है इसमें हम किसका मल्टीप्लाई कर रहे हैं? स्केलर का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और एक्स किसका एलिमेंट है? यू का एलिमेंट है। तो A transformation of x for all, ये किसका एलिमेंट है? एफ का एलिमेंट है, यानी फील्ड एफ का एलिमेंट है, और एक्स किसका एलिमेंट है? यू का एलिमेंट है। तो किसी भी मैपिंग को लीनियर ट्रांसफर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होने के लिए इस दो कंडीशन को सेटिस्फाई होना ज़रूरी है। इन दोनों कंडीशन को हम कभी-कभी एक में भी क्लब करके लिखते हैं, या आपको बुक में ये एक में दोनों कंडीशन को एक में क्लब करके इस रूप में लिखा हुआ मिल सकता है, transformation of A x plus B y equal to A transformation of x plus B linear transformation, यानी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन को ही हम ट्रांसफॉर्मेशन बोल रहे हैं, तो linear transformation of y for all, ये क्या है? ये भी जो आपका स्केलर है वो एफ में है, ठीक है, यानी फील्ड एफ में है, और एक्स वाई किसमें है? For all x comma y belongs to U, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना फॉर ऑल।
यानी कभी-कभी हम उस दोनों कंडीशन को, इन दोनों फर्स्ट और सेकंड कंडीशन को एक ही में क्लब करके इस रूप में लिखते हैं, linear transformation of A x plus B y equal to A linear transformation of x plus B linear transformation of y. और ए बी किसके एलिमेंट है, एफ के एलिमेंट है, और ये एक्स वाई किसका एलिमेंट है, यू का एलिमेंट है। तो अब हम इस फर्स्ट कंडीशन को प्रूफ कैसे करेंगे, देखो हम इसी की मदद से करेंगे। कैसे फर्स्ट कंडीशन को हम प्रूफ कैसे करेंगे, ये तो हमारे पास सही है, ठीक है, दोनों कंडीशन को एक में क्लब करके हमने लिखा है। तो देखो हम कैसे इसको प्रूफ करेंगे। पहली कंडीशन को अभी हम प्रूफ कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप ए पुट कर दो, ये जो इसको इक्वेशन नंबर आप वन मान सकते हो यहाँ पे, ठीक है, और इसमें आप पुट कर दो A equal to one and B equal to one. तो देखो जब आप ए की जगह पे वन पुट करोगे और बी की जगह वन पुट करोगे तो क्या मिलेगा, T one dot x plus one dot y equal to यहाँ पे क्या मिल जाएगा, one linear transformation of x plus one linear transformation of y. ये वन किस में बिलोंग कर रहा है, ये वन एफ में बिलोंग कर रहा है, for all one belongs to F, और एक्स वाई तो जानते ही हो आप किसमें बिलोंग कर रहा है, यू में बिलोंग कर रहा है। तो यहाँ से देखो, यहाँ से क्या मिल जाएगा आपको, linear transformation of x plus y equal to, यहाँ से देखो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एक्स मिल जाएगा plus linear transformation of y मिल जाएगा। यही तो कंडीशन देखो, फर्स्ट कंडीशन हमारी आ गई, यही हमने लिखा है ना फर्स्ट कंडीशन, यानी किसी भी मैपिंग को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन कहलाने के लिए क्या होना चाहिए, इन दो कंडीशन को सेटिस्फाई होना चाहिए जो मैंने ऊपर लिख रखा है। अब हम इसको कैसे प्रूफ करेंगे, देखो इसी की मदद से हम करेंगे। तो पहले तो आप इसको नोट करो, मैं इधर आपको बताता हूँ इरेज करके कि इसको हम कैसे करेंगे, और इसी को मैं इरेज करता हूँ जो मैंने प्रूफ किया है, फिर नीचे बताता हूँ कि उस सेकेंड को हम कैसे प्रूफ करेंगे। मैं इसको इरेज करता हूँ। प्रूफ सेकेंड कंडीशन को कैसे प्रूफ करेंगे, देखो क्या करो आप, put b equal to zero, यानी वन में इस इक्वेशन वन में देखो वन मान रखा है, बी इक्वल टू क्या कर देना, जीरो आप पुट कर देना, तो क्या मिलेगा, linear transformation of A x plus zero dot y equal to A linear transformation of x plus zero dot linear transformation of y. ठीक है, यहाँ से देखो क्या मिल जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, तो linear transformation of A x Equal to A linear transformation of x, और ये तो जीरो मिल जाएगा। तो यानी ये आपकी सेकेंड कंडीशन जो भी है प्रूफ हो गई, ये सेकेंड कंडीशन है, ठीक है, देखो प्रूफ हो गई। अब हम आगे मूव करते हैं और बात कर देंगे प्रॉपर्टीज ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की। तो पहले तो ये सारी चीज़ें आप नोट करो, फिर मैं आपको ले चलता हूँ प्रॉपर्टीज ऑफ लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन।